थर्ड एसी जो ट्रेन होते हैं, कोच होते हैं, उनमें क्या क्या सुविधाएं होती है और जो हम ट्रेन की टिकट करते हैं तो क्या उनमें खाने का फूड का जो होता है वो इंक्लूड होता है या नहीं होता है। हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Indian bairagi में। दोस्तों अभी हम थर्ड एसी में सफ़र कर रहे हैं और हमारे कुछ दोस्त हैं और खुद मेरा भी ये सवाल था कि थर्ड एसी जो ट्रेन होते हैं, कोच होते हैं, उनमें क्या क्या सुविधाएँ होती हैं। आज हम यही जानने की कोशिश करेंगे। अंदर जाने के बाद से क्या बेड शीट, ब्लैंकेट और अंदर का जो स्पेस वगैरह होता है, सीट्स वगैरह होती हैं, वो कैसी है, और जो हम ट्रेन की टिकट करते हैं तो क्या उनमें खाने का फूड का जो होता है वो इंक्लूड होता है या नहीं होता है। तो प्लीज़ आपको ये सारी डिटेल जो है मैं आपको बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ मेरे वीडियो पे बने रहें। तो एक ये कंपार्टमेंट है, उसके बाद से यहाँ आप देखेंगे तो कुछ मीटर वगैरह लगे पड़े हैं। साइड में आप देखेंगे तो नल है जो हाथ को धुलने के लिए, साइड में मिरर भी लगा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे काफ़ी स्पेस बच जाता है और एक कंपार्टमेंट से दूसरे कंपार्टमेंट जाने के लिए एक ये कंपार्टमेंट है और एक ये कंपार्टमेंट है, तो ये बीच का स्पेस भी काफ़ी रहता है। बाकी मैं आपको थोड़ा सा इनके जो टॉयलेट हैं उनके दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये इंडियन टॉयलेट है और यहाँ पे काफ़ी हाइजीनिक का मतलब ख्याल रखा गया है, जैसे होती है स्लीपर में उससे काफ़ी बेहतर है। और यहाँ पे नल भी है जो काफ़ी सही है। उसके बाद सबसे बेहतर है जो यहाँ पे हैंड वॉश मिल जाएंगे आपको, तो धुलने के लिए जो दिक्कत होती थी वो है ख़त्म हो जाएगी। बगल में दिखा दूँ तो इसके दूसरे साइड में देखेंगे तो यहाँ वेस्टर्न भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ भी काफ़ी हाइजीनिक का ख्याल रखा गया है थर्ड एसी में, ये तो एक सुविधा जो है वो बेहतर है। उसके बाद से हम चलेंगे अपने अंदर और यहाँ भी देख सकते हैं आप काफ़ी स्पेस है। तो यहाँ से शुरू होता है एसी कोच। चलते हैं हम कंपार्टमेंट में, एसी कंपार्टमेंट में। तो अभी नाइट है, लोग अभी काफ़ी सो रहे हैं, तो कुछ इस तरह दिखता है, आप देख सकते हैं लोग सो रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम अपने सीट्स पे आ चुके हैं, ये देख सकते हैं ये मेरी सीट है। और सीट की मैं बात करूँ तो काफ़ी कंफर्टेबल है बैठने और सोने के लिए। और इसके साथ साथ जो दोस्तों का सवाल था और मेरा भी डाउट था कि क्या आपको वहाँ जाने के बाद बेड शीट, ब्लैंकेट मिलती है नहीं मिलती है, मिल जाएगी आपको यहाँ पे आएंगे तो। और इसके अंदर क्या है मैं थोड़ा सा दिखाता हूँ आपको। तो ये दोस्तों बेड शीट्स है, आप देख सकते हैं। और उसके साथ साथ आपको ये ब्लैंकेट मिल जाएंगी। और कुछ जो मैं आपको बता दूं तो सबसे पहले सामने आप देखेंगे तो एक मिरर मिल जाएगा जो बिल्कुल क्लीन है, दिखने में अच्छा लग रहा है। और उसके ऊपर देखेंगे तो ये स्टील के रोड से बने हुए हैं जिस पे आप कोई सामान वगैरह रख सकते हैं। और उसके साइड में देखेंगे तो ये आपको स्लीपर में भी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे जो लूज वेट के होते हैं, कम वेट के होते हैं, जैसे थैले वगैरह होते हैं पॉलीथीन में, जैसे भैया ने यहाँ लटका रखा, तो वह यहाँ पे रख सकते हैं। और अगर आपके पास भारी लगेज है, थोड़ा हैवी है, तो वो कहाँ रखेंगे वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ।
और सबसे बेहतरीन चीज़ वो यहाँ पे थोड़ा देखने को मिल रहा है कि आपको यहाँ पे रीडिंग लाइट मिल जाएगी। तो अगर आप सीट पे बैठ के या सो के पढ़ना चाहते हैं तो ये मिल जाएगा आपको एक बोनस एसी में, क्योंकि स्लीपर में ये सुविधा नहीं है। और उसके अलावा आपको हर सीट के लिए एक चार्जिंग पॉइंट अवेलेबल यहाँ पे है। यहाँ पे टोटल तीन इस साइड में और तीन इस साइड में, छः मिल जाएंगी आपको। ये देखें कॉटन भी मिल जाएगा एडजस्ट करने के लिए, तो यहाँ से आप कॉटन से भी एडजस्ट कर सकते हैं। और मैं बात करूँ तो अगर आप इसे कैबिन मान लें तो एक कैबिन में टोटल जो कि आठ सीट्स होते हैं। जैसे ये लोअर सीट हो गई, उसके बाद से ये मिडिल हुई जो है, उसके बाद से ये अपना हो गया अपर, और इसके अपोजिट में भी तीन सीट्स हैं, आप देख सकते हैं। और साइड में दो सीट्स होते हैं, और साइड लोअर और साइड अपर। तो यहाँ पे कुछ बोनस पॉइंट है और एसी में आने का ये है, थोड़ा सा स्पेस भी मिल जाता है। मैं बता दूं कि जो भारी लगेज होता है तो वो आप नीचे शायद दिख रहा होगा, तो नीचे आप रख सकते हैं। और इसमें एक सेफ्टी के लिए अगर आपका बैग आप सेफ्टी करना चाहें तो यहाँ से आप इसको क्लैप वगैरह कर सकते हैं, तो ये अच्छा है। प्लस में ये एक आपको टेबल मिल जाता है जो फाइबर का है, काफ़ी मजबूत दिख रहा है। यहाँ पे खाना वगैरह खाने के लिए बेहतर तरीके से बैठ के आप खा सकते हैं। मैं बता दूँ तो यहाँ पे आपको ऊपर देख सकते हैं आप लाइट्स और एसी मिल जाते हैं। एसी जो है वेदर जैसा होता है उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट हो जाता है, तो आपको इसका कोई डाउट नहीं कि यहाँ पे ठंडी लगेगी गर्मी लगेगी, इससे कोई मतलब नहीं है। आप आएंगे तो आपको यहाँ पे काफ़ी सुविधा मिल जाएगी देखने को दोस्तों। और मैं ये बता दूं कि ये बिल्कुल अगर आप देखेंगे तो स्लीपर की जैसे कोच होते हैं ना, सेम वैसे ही है सीटिंग वगैरह, बस इसमें कुछ बोनस पॉइंट हैं। जैसे अपना देखा कि रीडिंग लाइट हो गई, सामान कैरी करने के लिए हो गया, मिरर हो गया, एसी हो गए, तो ये यहाँ पे बोनस पॉइंट है। और दोस्तों एक चीज़ और मैं बता दूँ तो यहाँ पे बोतल रखने के लिए भी स्टैंड प्रॉपर तरीके से यहाँ पे बनाए गए हैं। एक यहाँ बना इस साइड में और दूसरा अपोजिट साइड में, और आप साइड में भी देख सकते हैं वहाँ पे भी है। तो बोतल वोटल रखने के लिए भी कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली है, आप वहाँ पे आराम से रख सकते हैं। बाकी यहाँ पे भीड़ भाड़ जो है वो स्लीपर की जैसे ही बिल्कुल होता है। यहाँ भी आ, क्या बोलते हैं कि चाय वाले और बिस्किट वाले, कोल्ड ड्रिंक वाले, ये चहल पहल हमेशा होती ही रहती है। और थोड़ा सा मैं आगे बढ़ के दिखाता हूँ कि इसमें कैसे चहल पहल है, तो आप देख सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ और मैं बता दूं, जो सबसे मेन पॉइंट है हमारा, कि जो हम थर्ड एसी का टिकट करते हैं तो इसमें हम ये जानने की कोशिश करते हैं या हमें समझ नहीं आता कि उस टिकट में जो फूड का होता है, लंच, डिनर और ब्रेकफास्ट का, वो इंक्लूड है या नहीं, वो हमें ट्रेन से मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो मैं बता दूं जी बिल्कुल मिलेगा, बट कुछ कुछ स्पेशल ट्रेनों में है, जैसे आपकी शताब्दी हो गई और राजधानी हो गई, दुरंतो हो गई, तेजस हो गई, इन कुछ स्पेशल ट्रेन है जिनमें इंक्लूड होता है टिकट में। बाकी आप किसी सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन में अगर आप जाते हैं थर्ड एसी के टिकट करके, तो आपको उसके लिए अलग से पैसे देकर रेलवे से खाना वगैरह जो है ऑर्डर करके लेना पड़ता है। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और थोड़ी सी नॉलेज मिला होगा। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों रिलेटिव को भी शेयर करें। और जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि मैं इसी तरह के अलग अलग कैटेगरी के वीडियो अपलोड करता रहता हूं, तो वो वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।